हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। Magnet Brains Hindi Medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही magnet brains Hindi medium आपको प्रोवाइड कराता है ना सिर्फ cbse बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज, और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कि आपको इसके लिए किसी भी तरह की कोई भी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक भी आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए इसी जानकारी के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे हमारा जो पाठ आठ चल रहा था ना, प्रकाश-छायाएँ एवं परावर्तन, आज हम उसके Multiple Choice Questions करने वाले हैं। हाँ बच्चों, आज हम क्या करेंगे, इस पाठ से जो बनने वाले एमसीक्यूज हैं ना उनको कर लेंगे और बहुत अच्छे से उनको समझ भी लेंगे। लेकिन उससे पहले हम क्या देख लें, हम ये तो देख लें कि हम इस पाठ में क्या-क्या चीज़ें कर चुके हैं। तो देखो भाई, अगर मैं इस पाठ की बात करूं तो इस पाठ में ना हमने क्या-क्या कर लिया है। पाठ है ये हमारा आठ, और पाठ आठ के जो चैप्टर के एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट था इसको हम कर चुके हैं एकदम कंप्लीट, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं इस पाठ के जो NCERT सॉल्यूशंस हैं, मतलब कि जो आपके अभ्यास के प्रश्न हैं, हम उनको भी क्या कर चुके हैं, पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं। ओके, अच्छा ठीक है। अब आपके मन में आ रहा होगा मैम चैप्टर एक्सप्लेनेशन तो किया, लेकिन कैसे? तो भाई इनको हमने किया है टॉपिक वाइज, एक एक टॉपिक को बहुत अच्छे से पढ़ा है। Then हमने इस चैप्टर में आने वाली जो भी हमारी एक्टिविटीज़ थी, क्रियाकलाप थी, उनको बहुत अच्छे से समझ लिया है और पढ़ लिया है। साथ ही इस चैप्टर में जितने भी डायग्राम्स या फिर हम ये बोलें कि जो चित्र थे उनको भी हमने पढ़ लिया है और समझ लिया है, ठीक है। तो इस तरह से हमने अपना चैप्टर एक्सप्लेनेशन पूरा कंप्लीट कर लिया है। और NCERT सॉल्यूशन जो हमारे अभ्यास के प्रश्न हैं इनको भी हमने पढ़ लिया है। अब भाई आप लोगों ने क्या, आप लोगों को लग रहा होगा कि कुछ पार्ट तो छूट गया, कोई टॉपिक छूट गया है ना, तो फिर क्या हो रहा होगा, बड़ी चिंता हो रही होगी कैसे कंप्लीट करें, कैसे कंप्लीट करें। ओके, तो डरना नहीं है भाई। देखो बताऊं आपको, पार्ट आठ के अलावा इसके पहले के जितने पार्ट हैं, जैसे कि one two three four five 6 एंड 7, मतलब कि हमारे पाठ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ये जो पाठ है ना, इन पाठों को भी हम कुछ इसी तरह से पढ़ चुके हैं। हमने पहले चैप्टर एक्सप्लेनेशन किया है, फिर NCERT सॉल्यूशन किया है, उसके बाद एमसीक्यूज किए हैं और साथ ही हमने और क्या किया है, हमने मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस भी किए हैं। तो हम ये सारी चीज़ों को पढ़ चुके हैं, कर चुके हैं, ठीक है। अब जब ये सारी चीज़ें कर लिए, अब मैम हमारा तो कुछ कुछ छूट गया, कोई चैप्टर छूट गया, कोई पार्ट छूट गया, कोई टॉपिक छूट गया, अब ऐसी प्रॉब्लम्स आ रही होंगी और इन प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन भी चाहिए होंगे, है ना। कुछ बच्चे हैं जो बीच में छुट्टियाँ मनाने चले गए थे, कुछ बच्चे हैं जो बाद में आए थे, कुछ बच्चे तो ऐसे हैं जो आज ही जुड़े हैं। अब ये सारी चीज़ें मिलेंगी कहाँ से? तो बेटा घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना है, क्योंकि ये सब कुछ आपको मिलेगा कहाँ, Magnet Brains Hindi Medium की प्लेलिस्ट पर। तो आपको चैनल की <coughs> प्लेलिस्ट पर जाना है और प्लेलिस्ट पर जाकर अपनी क्लास, अपना चैप्टर डालना है, अपना सब्जेक्ट डालना है। आपको सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अरेंज वे में मिल जाएगी, बिल्कुल परेशान नहीं होना पड़ेगा। सब इतना प्रॉपर मिलेगा ना कि आपका दिल खुश हो जाएगा बिल्कुल, ठीक है। अब चलो आपको तो मिल गया, आपने तो पढ़ लिया। आप एक और काम कर सकते हो कि अगर आपके कोई बड़े भाई बहन हैं, छोटे भाई बहन, बड़े भाई बहन हैं, या आपके साथ की क्लास के कोई भाई बहन है, ठीक है, या कजन्स हैं, या फ्रेंड्स हैं, या आस पड़ोस में कोई बच्चा रहता है, ठीक है, जो कौन सी क्लास में सिक्स से लेके ट्वेल्थ क्लास के बीच में आता है किसी क्लास में, तो भाई उसको आप क्या कर सकते हो, ये वीडियो शेयर कर सकते हो, क्योंकि आप जब उसे शेयर करोगे तो उसको पढ़ाई में हेल्प मिलेगी। जैसे आपको हेल्प मिल रही है ऐसे उसकी भी हेल्प होगी, है ना, और वो अच्छे से पढ़ाई कर पाएगा या फिर कर पाएगी। तो आप क्या कर सकते हो, इन वीडियोस को उसके साथ शेयर कर सकते हो और हाँ, उसे ये भी बता सकते हो कि यहाँ से पढ़ाई करने में उसे किसी तरह का कोई पैसा वैसा तो देना नहीं पड़ेगा, है ना, क्योंकि Magnet Brains Hindi Medium पे कैसे मिलती है एजुकेशन, मिलती है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जो चीज़ फ्री में मिल रही है उसका फ़ायदा उठाना भाई। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों, भाई बहन, कज़िन सबको शेयर करो और उनकी भी पढ़ने में मदद करो, है ना, ठीक है, ओके। तो चलो भाई अब चलते हैं हम कहाँ, अपने टॉपिक की तरफ। तो टॉपिक क्या है हमारा, Multiple choice question. और Multiple Choice Question में तो बहुत मज़ा आता है, है ना। हम तो Multiple Choice Question खेल खेल में समझ लेते हैं और कब समझ आता है पता भी नहीं चलता। साथ ही हमारी बहुत अच्छी प्रैक्टिस भी हो जाती है और हमें ये भी समझ में आ जाता है कि हमें चैप्टर कितना समझ में आया है और कितना नहीं आया। देखो इसमें क्या होता है, हमको टॉपिक समझ आते हैं। जैसे हमें मान लो बहुत सारे टॉपिक है, मैंने क्या बोला, चैप्टर में हम टॉपिक वाइज पढ़ते हैं। अब चैप्टर में जब हम टॉपिक वाइज पढ़ रहे हैं तो कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं जो हमें फटाफट समझ आ जाते हैं, टाइम ही नहीं लगता। लेकिन कुछ टॉपिक में ऐसे भी होते हैं जिनको पढ़ने में, समझने में हमें थोड़ा सा टाइम लगता है। कोई कितना भी अच्छा से पढ़ा है, लेकिन कभी-कभी होता है बेटा ऐसा कि हमको कोई टॉपिक एक बार में क्लिक नहीं होता, दूसरी बार में क्लिक नहीं होता, लेकिन क्या पता तीसरी बार में वो हमें इतने अच्छे से एकदम से समझ आ जाता है कि हमें लगता है यार कितना ईजी था, हम कहाँ दिमाग लगा रहे थे, क्यों नहीं समझ आ रहा था अब तक, है ना। ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं।
तो आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि आप ये पता कर सकते हो कि भाई ये वाले टॉपिक के एमसीक्यू हमें बन रहे, ये वाले टॉपिक के एमसीक्यू बन रहे, मतलब ये टॉपिक्स हमारे कैसे हैं, एकदम क्लियर है। अब अगर किसी एमसीक्यू में हम अटक गए, नहीं बना, तो हमको क्या समझ आएगा, हमको ये समझ आएगा कि ये वाला टॉपिक हमारा वीक है, इस पे हमें थोड़ी सी और मेहनत करनी है। ठीक है, तो करें भाई शुरू फिर हम अपना एमसीक्यू। चलो देखते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक स्ट्रांग है और कौन-कौन से टॉपिक में पढ़ने की, थोड़ा ब्रशअप करने की ज़रूरत है। ठीक है, अच्छा चलो हम अपना सेशन स्टार्ट कर देंगे, अपना एमसीक्यू स्टार्ट कर देंगे। उससे पहले फटाफट से जल्दी से क्या करो, वीडियो को लाइक करो और अपने सभी दोस्तों को शेयर करो। अपना कंपटीशन बढ़ाना है कि नहीं बढ़ाना है, जल्दी जल्दी बुलाओ सबको और फिर अपन अपना गेम स्टार्ट करते हैं। कौन सा गेम? Multiple choice question वाला गेम। चले क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। चलो अब बताओ, क्वेश्चन नंबर वन है, आंशिक छाया को कहते हैं। अब हमने क्या क्या पढ़ा था, हमने इसमें बहुत सारी चीजें पढ़ी थी, है ना। तो अब ये बताना है कि जो आंशिक छाया है इसको क्या कहते हैं। इसको परावर्तन कहते हैं, इसको उपछाया कहते हैं, अपवर्तन कहते हैं या फिर प्रच्छाया कहते हैं। फटाफट से आंसर करना है, बिल्कुल टाइम नहीं लेना है, जल्दी जल्दी बताना है। बता दिया पक्का? देखें आंसर। चलो भाई, तो आंसर हो जाएगा उपछाया। आंशिक छाया, पूर्ण छाया और एक हो गई आंशिक छाया। अब अगर छाया पूरी बनी है तो वो पूर्ण छाया हो गई, और छाया आधी अधूरी आंशिक बन रही है तो वो आंशिक छाया हो गई। तो आंशिक छाया को उपछाया भी कहते हैं। ठीक है, परावर्तन और अपवर्तन तो दोनों बहुत अलग चीज हो गई। प्रच्छाया जो होती है ये प्रतिछाया होती है, मतलब कि पूर्ण छाया होती है। ठीक है, एकदम उसकी प्रति होती है। तो प्रतिछाया या प्रच्छाया आए तो ये पूर्ण छाया, आंशिक छाया की बात करें तो उपछाया। ठीक है, चलो भाई आगे चलें। प्रश्न नंबर दो है, डैश प्रकाश का स्रोत है। इससे सिंपल क्वेश्चन मैं बता रही हूं, ये आपका कोई छोटा भाई बहन हो ना थर्ड फोर्थ क्लास में, वो भी बता देगा कि डैश प्रकाश का स्रोत है क्या, ग्रह, सूर्य, चंद्रमा, आकाश। तो ये क्वेश्चन तो किसी का गलत नहीं होना चाहिए, है ना। पेनल्टी लगा दूंगी मैं इस क्वेश्चन को अगर किसी बच्चे ने गलत किया। जल्दी से बताओ।
क्या होगा? इतना टाइम लेना ही नहीं है, है ना। देखिए आंसर, तो आंसर क्या होगा? सूर्य भाई ग्रह के तो पास प्रकाश ही नहीं होता। अगर ग्रह के पास प्रकाश होता तो हमें पृथ्वी को सूरज की क्या जरूरत थी, है ना। तो ग्रह के पास भाई प्रकाश का स्रोत है ही नहीं। चंद्रमा तो खुद सूर्य की वजह से प्रकाशित होता है, तो उसका भी खुद का प्रकाश नहीं है। और आकाश जो है वो प्रकाश का स्रोत है? बिल्कुल नहीं। सॉरी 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 सॉरी, गलत क्रॉस लग रहे हैं, हैं? ये गलत, ये गलत, ये गलत, आंसर सूर्य। इतना क्या सोचना था यार, जितने बच्चों के गलत हुए ना, चलो जल्दी फटाफट वीडियो शेयर करना है, ऐसे पेनल्टी लगाऊंगी मैं तुम लोगों पे, है ना। और ईमानदारी से अपनी गलती को मानना है और करना है, है ना भाई, ऐसे थोड़ी ना होता। आगे चलें, चलो प्रश्न नंबर तीन, आकाश में पृथ्वी और चंद्रमा हैं। अब हम आकाश में बात करें, अंतरिक्ष में बात करें, तो ये जो पृथ्वी है और चंद्रमा है ये क्या है? अपारदर्शी है, पारभासी है, पारदर्शी है, या फिर इनमें से कोई नहीं? क्या बोलेंगे इनको, जल्दी बताओ। काउंट करते चलना है कितने सही हो रहे हैं कितने गलत। लास्ट में बताना भी तो है कि टोटल में से हमने मैडम जी इतने सही किए और इतने गलत हुए, ठीक है। तो क्या है ये? ये होते हैं भाई अपारदर्शी, ठीक है। कैसे होते हैं पृथ्वी और चंद्रमा? ये दोनों होते हैं अपारदर्शी। चले आगे, प्रश्न नंबर चार, चंद्रमा चक्कर लगाता है। चंद्रमा किसके चक्कर लगाता है? आकाश के, सूर्य के, तारे के, पृथ्वी के। बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, ज्यादा टफ चैप्टर ही नहीं था हमारा, तो क्वेश्चन कहाँ से टफ हो जाएंगे बताओ। देखिए आंसर, तो भाई चंद्रमा जो है वो पृथ्वी का क्या है? उपग्रह है, तो वो किसके चक्कर लगाएगा? वो पृथ्वी के ही चक्कर लगाएगा, ठीक, क्लियर। चलें आगे, प्रश्न नंबर पांच, ठीक है। प्रश्न नंबर पांच है, वे वस्तुएं जो स्वयं प्रकाश देती हैं उन्हें क्या कहते हैं? अब तो आ गया अच्छा क्वेश्चन कि ऐसी चीजें जो खुद प्रकाश देती हैं उनको हम क्या कहते हैं? अपारदर्शी कहते हैं, पारदर्शी कहते हैं, चमकदार कहते हैं, पारभासी कहते हैं। कह रहे होगे मैम जो वर्ड आपने चैप्टर में लिया था वो तो यहाँ पे दिख ही नहीं रहा है, है ना। तो ऐसे ही तो कंफ्यूज किया जाता है, ऐसे ही आपको कंफ्यूज किया जाता है, इतनी आसान चीजें नहीं होती हैं। क्या हो जाएगा आंसर? आंसर हो जाएगा चमकदार। अब जो चैप्टर वाला नाम है वो भी लिखा आ सकता है, दीप्त पिंड।
आया समझ? दोनों ही सही हैं। चलो आगे है, प्रकाश ऊर्जा का एक रूप है जो वस्तुओं को बनाता है। प्रकाश जो है ये ऊर्जा का एक रूप है, हम जानते हैं, लेकिन ये वस्तुओं को क्या बनाता है? दृश्यमान, अदृश्य, का और खा दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा आंसर? हो जाएगा हमारा दृश्यमान। क्या हो जाएगा? दृश्यमान, मतलब कि इन सबको दिखाता है। वस्तुओं पर जब प्रकाश पड़ता है तभी हमें चीजें क्या होती हैं? विजिबल होती हैं, दिखाई देती हैं। तो प्रकाश जो है वो वस्तुओं को क्या बनाता है? दृश्यमान बनाता है। चलें नेक्स्ट पे, प्रश्न नंबर सात, प्रकाश उत्सर्जित करने वाली वस्तु कहलाती है। अब जो वस्तु क्या करती है? प्रकाश को उत्सर्जित करती है, उसको हम क्या कहते हैं? प्रकाश, छाया, परावर्तन या फिर प्रकाश का स्रोत। क्या कहेंगे? तो इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम कहेंगे प्रकाश का स्रोत। क्या कहेंगे? प्रकाश का जो स्रोत होता है वो हमें प्रकाश देता है। तो सिंपल सी चीज है, प्रकाश को अगर कोई चीज उत्सर्जित कर रही है तो वो क्या कहलाएगी? प्रकाश का स्रोत। आगे देखें, वे वस्तुएं जो स्वयं प्रकाश नहीं देती हैं वो क्या कहलाती हैं? दीप्त, अदीप्त, अपारदर्शी, पारदर्शी। जो खुद प्रकाश नहीं देती हैं उनको क्या कहा जाता है? देखिए आंसर, तो आंसर क्या हो जाएगा? दी अदीप्त। भाई दीप्त क्या थी? दीप्त था जो प्रकाश देता था। प्रकाश अगर नहीं दे रहा है तो क्या हो जाएगा? अदीप्त पिंड हो जाएगा, है ना। तो इतनी सिंपल सी चीज थी, आपको फटाफट से बता देनी चाहिए थी। चले आगे, प्रश्न नंबर नौ, छाया देखने के लिए क्या आवश्यक है? अगर हमें छाया देखना है तो उसके लिए जरूरी क्या है? प्रकाश का स्रोत, पर्दा, कोई अपारदर्शी वस्तु या फिर इनमें से सभी। क्या चीज चाहिए हमको, क्या देखने के लिए? छाया देखने के लिए। आंसर देखें तो इनमें से सभी चीजों की आवश्यकता होगी अगर हमें छाया देखना है। क्यों? क्योंकि जब तक प्रकाश का स्रोत होगा नहीं तो प्रकाश पड़ेगा किस पे? ठीक है, हमें कोई चीज दिखेगी कैसे? अब प्रकाश का स्रोत तो है, लेकिन अगर बीच में कोई अपारदर्शी वस्तु नहीं आई तो हमको कैसे उस चीज का छाया दे, उसकी छाया दिखेगी? अब छाया के बाद एक पर्दा होना भी जरूरी है, चाहे वो पर्दा जमीन ही क्यों ना हो, चाहे कोई बिल्डिंग क्यों ना हो, चाहे कोई पेड़ क्यों ना हो, ठीक है, किसी ना किसी पर्दे की जरूरत भी पड़ेगी।
तो उस पे इसकी क्या बनेगी, छाया बनेगी। ये क्या है, ये है प्रकाश का स्रोत, ये है अपारदर्शी वस्तु और ये है छाया। ठीक है, अब यहाँ पर भी पर्दा हो सकता है, अगर इस पे बनती वस्तु की छाया तो ये भी पर्दा हो सकता है। तो इस तरह से सभी चीज़ों की आवश्यकता होगी क्या, छाया देखने के लिए। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है? चलो भाई नेक्स्ट देखें प्रश्न नंबर दस। प्रश्न नंबर दस की बात करें तो छाया से हमें क्या जानकारी मिलती है। अब ये जो छाया है इससे हमको कैसी जानकारी, क्या चीज़ की जानकारी मिलती है? वस्तुओं की अवस्था पता चलती है, वस्तुओं के आकार पता चलते हैं, वस्तुओं के रंग के बारे में, या फिर ये सभी। क्या बताएगी? तो छाया से हमें एक चीज तो पक्का पता है कि जो डेफिनेटली पता चलती है वो क्या है, वस्तुओं के आकार के बारे में। अगर कोई वस्तु गोल है तो उसकी छाया भी गोल बनेगी। अगर कोई वस्तु कैसी है, अगर कोई वस्तु चौकोर है तो उसकी छाया भी कैसी बनेगी, चौकोर ही बनेगी। अगर कोई वस्तु क्या है, अगर कोई वस्तु ट्रायंगल में है तो उसकी वो भी त्रिभुजाकार ही बनेगी छाया। तो समझ रहे हो कि कोई भी चीज़ हो, कोई भी वस्तु हो, उसका जो आकार होगा उसकी छाया का आकार भी सेम होगा। तो हम उसकी छाया को देख के उसके आकार के बारे में बता सकते हैं। अवस्था, गुण, रंग, ये सब चीज़ें नहीं बता सकते। चलें प्रश्न नंबर ग्यारह पे, पढ़ो भाई क्या है। और जितने बच्चे बाद में जुड़े हैं ना, वो सभी बच्चे फटाफट से एक बार लाइक और शेयर जल्दी से कर दें, है ना। और मुझे ये भी तो बताओ ज़रा कि दस में से कितने सही हैं। यहाँ हम इलेवन वाले पे आ गए, ग्यारह पे। दस में से कितने क्वेश्चन सही हैं जल्दी से बताओ, और साथ में भाई लाइक शेयर करते जाना है, भूलना नहीं है, है ना। अपनी प्रेजेंट लगाते जाओ, पता चलना चाहिए कितने बच्चे थे जो यहाँ पर सॉल्व कर रहे थे एमसीक्यू को। ओके चलें देखें इसे। जब सूर्य अपने उच्चतम बिंदु पर होता है तब छाया कैसी होगी? जब बिल्कुल उच्चतम बिंदु पर हो सूर्य और इसके जस्ट नीचे हम हो या कोई भी चीज हो तो उसकी छाया कैसी होगी? सबसे लंबी होगी, समान होगी उसी के, या फिर सबसे छोटी होगी, या फिर इनमें से कोई भी नहीं? कौन सा वाला सही होगा?
ये सब चीजें तो ऐसी है जो आपने चलते फिरते की होंगी, एक्सपीरियंस, अनुभव हुआ होगा ना कि अब हमारी छाया, जब हम चल रहे होते हैं सूरज पीछे होता है, छाया आगे दिख रही होती है, तो हमें समझ आता है अरे हमारी छाया हमारे बराबर है कि छोटी है कि हमसे लंबी है कि सबसे छोटी कब है। देखिए आंसर, तो आंसर होगा सबसे छोटी। भाई देखो, जब सूरज हमारे पीछे होगा, ठीक है, तो हमारी जो छाया है ना वो आगे की तरफ बनेगी, वो जितना नीचे जाता जाएगा हमारी छाया लंबी होती जाएगी, वो जैसे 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 ऊपर आएगा हमारी छाया छोटी होती जाएगी, और एकदम जब उच्चतम बिंदु एकदम बीच में आएगा, ठीक है, हमारे एकदम ऊपर रहेगा, तो हमारी जो छाया है वो क्या होगी, लगभग हमारे इतने भाग में ही रह जाएगी, सबसे छोटी होगी। तो जब वो अपने उच्चतम बिंदु पर होगा तो हमारी छाया जो है वो सबसे छोटी होगी। ओके, नेक्स्ट प्रश्न देखें, प्रश्न नंबर बारह, चीजों को देखने के लिए हमें क्या चाहिए? किसी भी चीज को देखना है तो कि, किसकी जरूरत है? छाया की, परावर्तन की, प्रकाश की या अपवर्तन की? किस चीज की जरूरत होगी? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें क्या इतना सोचना है ना। थोड़ी देर पहले हमने इसी के जैसा क्वेश्चन किया था ना। तो चीजों को देखने के लिए हमें क्या चाहिए? हमको प्रकाश चाहिए, light चाहिए। Light है तो चीजें दिख रही है, नहीं है तो नहीं दिखेगी। अभी मैं यहाँ की, मेरे यहाँ की सारी light चली जाए, क्या आपको कुछ दिखाई देगा? नहीं। नेक्स्ट प्रश्न भी चलें, प्रश्न नंबर तेरह, कांच जैसे पदार्थ जिनसे होकर प्रकाश आसानी से गुजरता है कहलाते हैं। तो कांच जैसे पदार्थ क्या कहलाएंगे जिनमें से प्रकाश जो है वो आसानी से गुजर जाता है? छाया, परावर्तन, पारदर्शी पदार्थ या फिर इनमें से कोई नहीं। क्या कहलाएगा जल्दी से बताओ। देखें आंसर, चलो तो आंसर क्या होगा? पारदर्शी पदार्थ। ओके, ठीक है, चलें नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह, वे पदार्थ जिनसे होकर प्रकाश नहीं गुजर सकता कहलाते हैं। अभी गुजर सकता था, अब नहीं गुजर सकता। छाया, अपारदर्शी, पारदर्शी, प्रकाश। जल्दी से बताओ क्या होगा आंसर। तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा अपारदर्शी। क्या होगा? अपारदर्शी। भाई जिससे गुजर सकता है पारदर्शी, जिससे नहीं गुजर सकता अपारदर्शी है। सिंपल सी तो बात है।
इतने टफ है नहीं जितना आप लोग बना रहे हो ना, इतना कुछ नहीं है, बहुत इजी क्वेश्चंस हैं, ठीक है। चले मैं नेक्स्ट पे, प्रश्न नंबर पंद्रह, प्रकाश डैश रेखा में चलता है, सीधी, गोल, वक्र, ये सभी। सीधी मतलब सीधी, गोल मतलब वक्र मतलब, और ये सभी में तो ये फिर ये सारी कैसी रेखा में चलता है, ये भी हमने पढ़ा था, चैप्टर में ही पढ़ा था कि प्रकाश कैसी रेखा में चलता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, प्रकाश होता है हमेशा सीधी रेखा में चलता है, ठीक है। कैसी रेखा में चलता है, सीधी रेखा में। वो मोमबत्ती वाला हमने किया था, पाइप वाला क्रियाकलाप, कि अगर सीधा पाइप है तो हम यहाँ से देखेंगे तो हमें मोमबत्ती का प्रकाश दिखाई देगा। वहीं अगर हमने क्या किया, इस पाइप को थोड़ा सा मोड़ दिया, ठीक है, तो ये हमको नहीं दिखाई देगी। तो ये पता चलता है कि प्रकाश जो है वो क्या है, सीधी रेखा में गमन करता है। चलो नेक्स्ट प्रश्न है, वे पदार्थ जिनसे होकर प्रकाश आंशिक रूप से गुजर सकता है कहलाते हैं। अभी तक नहीं था, गुजर सकता था, आप बोल रहे हैं आंशिक रूप से। पारदर्शी, पारभासी, अपारदर्शी, प्रतिछाया, क्या होगा, क्या हो जाएगा? पारदर्शी तो आ चुका ना, अपारदर्शी भी आ चुका, अब बच क्या रहा है? देखो छाया की तो बात ही नहीं हो रही ना, आंशिक रूप से गुजर रहा है, ये वाली बात हो रही है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा पारभासी। क्या हो जाएगा, पारभासी। ओके, चले प्रश्न सत्रह पे। चलो नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। दर्पण के चमकदार पक्ष से टकराने के बाद प्रकाश के वापस लौटने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? मतलब कि मान लो ये क्या है, एक दर्पण है, और दर्पण से क्या है, चमकदार, इसका जो चमकदार चम, चमक रहा है जो पक्ष, उसमें से प्रकाश टकराया और वापस लौट आया, तो ये प्रक्रिया क्या कहलाएगी? अपवर्तन, छाया, परावर्तन, प्रतिछाया। क्या होगा? पढ़ा था ना ये भी, जल्दी से बताओ कौन सी, कौन सा सही आंसर है, कौन सा ऑप्शन सही आंसर है। देखिए आंसर, तो आंसर हो जाएगा हमारा क्या, परावर्तन। जो परावर्तन होता है उसमें कोई भी प्रकाश की किरण जो है अगर वो किसी किससे सतह से टकरा कर वापस उसी दिशा मतलब उसी तरफ चली जाती है तो क्या होगा, ये जो कहलाता है वो क्या कहलाता है, परावर्तन कहलाता है, ठीक है। ओके चलो भाई नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न नंबर अठारह। जब प्रकाश एक पारदर्शी पदार्थ से दूसरे में जाता है तो दूसरे पदार्थ में प्रवेश करने पर इसकी दिशा बदल जाती है, तो ये क्या कहलाता है? अपवर्तन, छाया, परावर्तन, प्रच्छाया। अब क्या हुआ कि एक स्थान से गया, यहाँ पे सतह क्या थी, पारदर्शी सतह थी, ठीक है, और ये प्रकाश है। अब ये जब यहाँ आएगी तो इसमें गया तो इसकी थोड़ी सी क्या हुई, दिशा बदल गई। तो अब ये क्या कहलाएगा? अपवर्तन, छाया, परावर्तन, प्रच्छाया, क्या होगा? देखिए आंसर, तो ये होगा अपवर्तन। क्या होगा? अपवर्तन। जब वापस लौट जाती है तो क्या होता है? परावर्तन होता है। लेकिन वो उसी माध्यम में जब चली गई, बस अपनी दिशा को बदल देती है तो क्या होता है? परा सॉरी अपवर्तन होता है। ठीक है, क्लियर है? चलो भाई नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि जब प्रकाश की किरणें किसी अपारदर्शी वस्तु के द्वारा रोकी जाती है तो उत्पन्न क्या होती है? प्रकाश की किरणें आ रही थी, रास्ते में किसी ने रोक दिया, अब इस साइड क्या बन जाएगी, क्या उत्पन्न हो जाएगी? हैं, परावर्तन, छाया, अपवर्तन, प्रतिछाया। मतलब इतना तो यार मुझे, मैं क्या बताऊं, मैंने आंसर ही बता दिया मैंने चित्र के माध्यम से। क्या उत्पन्न होती है? हम उसे छाया कहते हैं। हम छाया के टाइप नहीं बताएंगे, हमको ये उलझाने के लिए दे सकते हैं ऐसे ऑप्शन। हमको मेन आंसर बताना है कि हम बात किसकी कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं छाया की, शेडो की, है ना। हमको उसके टाइप्स नहीं बताने कि टाइप बताने लग जाएंगे हम वहाँ। तो अगर जब प्रकाश की किरणें किसी अपारदर्शी वस्तु के द्वारा रोक दी जाती हैं तो जो उत्पन्न होती है उसको क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं छाया। क्लियर? ठीक है, चले आगे। प्रश्न नंबर 20। प्रश्न नंबर 20 क्या है? प्रश्न नंबर 20 है कि पूर्ण छाया को कहते हैं। जो पूरी छाया होती है उसको क्या कहते हैं? उसको हम परावर्तन कहते हैं, छाया कहते हैं, उपछाया कहते हैं, प्रतिछाया कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे शब्द यूज हुआ है कुछ, वो एक कुछ टाइप है, पूछ रहे हैं, आपको सही आंसर बताना है कि पूर्ण छाया को और क्या कहते हैं। छाया तो बहुत सारी होती है, सब तरह की छाया होती है, लेकिन अगर छाया पूर्ण है तो क्या कहलाएगी? और ये मैंने पहले प्रश्न के साथ ही आपको बताया था कि क्या अंतर होता है ये छाया वाले शब्दों में। जल्दी से बताओ इसका आंसर, 2 सेकंड का टाइम है, जल्दी से बताएंगे। देखें, चलो, तो इसका आंसर होगा प्रतिछाया, है ना। प्रच्छाया होता, प्रतिछाया होगा, तो ये क्या होगा? पूर्ण छाया को कहते हैं। उपछाया तो हमने बताया था क्या, अपन ने पढ़ा था ना, क्या था? आंशिक छाया। तो आंशिक छाया को क्या कह रहे थे हम? उपछाया कह रहे थे। और जब पूर्ण छाया होगी तो वो क्या कहलाएगी? या तो प्रतिछाया कहलाएगी या फिर प्रछाया कहलाएगी। ठीक है, छाया जो लिखा है भाई, छाया के अंदर दोनों आते हैं, आंशिक भी आती है, पूर्ण भी आती है, सब तरह की आती है, तो हम छाया ऑप्शन के साथ नहीं जाएंगे। ओके, तो चलो भाई बताओ, टोटल क्वेश्चन थे हमारे ट्वेंटी और इस ट्वेंटी में से किसके कितने आए हैं जल्दी से बताओ, किसने कितने आंसर क्वेश्चन सही किए हैं? बीस में से कितने आए हैं? अगर एटीन है, सेवनटीन है तो बेटा वेरी गुड, ठीक है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसे ट्वेंटी तक ले जाने की की ज़रूरत है आपको, है ना। जिन बच्चों के क्या, जिन बच्चों के ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी हैं, कितने? ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी, तो उनके लिए तो भाई वाह बहुत बढ़िया, है ना। और जिनके पंद्रह से नीचे हैं उनको पढ़ने की बहुत ज़रूरत है, ठीक है। उनको जिस भी टॉपिक में दिक्कत आ रही है वो क्लियर करो, जल्दी बताओ। ऐसे कौन, अच्छा किस टॉपिक के क्वेश्चन गलत हुए हैं ये भी बता सकते हो कमेंट सेक्शन में कि इस टॉपिक के क्वेश्चन गलत हुए हैं, इस टॉपिक में हमको प्रॉब्लम हुई है। ओके चलो भाई, तो यहाँ पर इस चैप्टर के जो हमारे Multiple Choice Questions थे वो तो हो गए क्या, खत्म। ठीक है, अब आपको बताना है कि कौन सा टॉपिक नहीं क्लियर है, किसमें डाउट आ रहा है, किस क्वेश्चन में डाउट आ रहा है, जो भी है आप नीचे दिए हुए कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ठीक है, अब हम अपनी नेक्स्ट क्लास में क्या करेंगे, तो अपनी नेक्स्ट क्लास में हम देखने वाले हैं इस पार्ट से बनने वाले जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको करने वाले हैं। तो आगे आने वाली सभी क्लासेस के लिए और इसी तरह के और अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन के साथ। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number 100% free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक जो है वो आपको कहाँ मिलेगी, नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसी के साथ हमारे पास हैं आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज जो कि यहाँ स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। जैसे बात करें cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board, साथ ही वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और ये सभी टॉप कोर्सेज आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम में। साथ ही इन कोर्सेज के लिए आपको किसी भी तरह का कोई भी पेमेंट नहीं करना पड़ता, क्योंकि ये सभी कोर्सेज आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं हंड्रेड परसेंट फ्री ऑफ कॉस्ट। जी हाँ, और अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर और टेलीग्राम पर भी। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।